ठंडी के मौसम में अगर गर्मा गर्म सूप मिल जाए तो बात बन जाए, और बात हम ठंडी में कम लेते हैं। लेकिन यहाँ पर ये देखिए, लहसुन डाला है तेल में और इसे भूनने के बाद ये सारी सब्जियाँ डालना है, जिसमें कुकुरमुठा है, ला, लाल कलर की शिमला मिर्च है एंड that's mushroom, Shimla मिर्च एंड कैबेज। इसे अच्छे तरीके से भूनना है और भूनने के बाद क्या करना है ये अभी हम आपको बताने वाले हैं। हाँ हाँ बात बन जाए। थोड़ा सा पानी डाला है और अगर आपको सूप ज़्यादा थिक नहीं चाहिए तो थोड़ा और पानी मिला लीजिए। नॉर्मल वाटर है, ऐसा कोई आपको स्टॉक वाटर का इस्तेमाल नहीं करना है इसमें। और अब डाला जा रहा है इसमें चिली सॉस और अच्छे तरीके से इसे मिक्स करना है। और चिली सॉस डालने के बाद क्या जा रहा है, एरोमेट पाउडर जा रहा है, this is the tasting powder. इसके अलावा वाइट पेपर जा रहा है, ऑलराइट, एंड हल्का सा नमक। एंड इसे अच्छे तरीके से आपको है उबालना। एरोमेट पाउडर खरीद लीजिए, इतनी सारी रेसिपीज़ में एरोमेट पाउडर जा रहा है, कोई नुकसान नहीं होने वाला। खटास के लिए अब जा रहा है इसमें विनेगर सिरका, यानी कि आपका hot and sour soup होने वाला है, खट्टा भी और तीखा भी। और इसमें जा रहा है देसी तड़का वाला धनिया। सो ये देसी टच भी आ गया है। और थिकनिंग एजेंट के लिए कॉर्नफ्लावर एकदम ही धुंधला धुंधला लग रहा है, तो मैं आपको बता दूँ, येस कॉर्नफ्लावर ही डाला है। और कॉर्नफ्लावर वाटर में, ठंडे पानी में मिलाकर इन्होंने डाला है। और ये देखिए अब इसे ऐसे सूप बना डाला है। वॉइस ओवर ख़त्म हो गया, लेकिन स्लो मोशन शॉट ख़त्म ही नहीं हो रहा। अरे finally soya soya sauce, soya sauce भी इन्होंने मिलाया है। और सोया सॉस के साथ आपको बता दूं हो गया है हमारा ये सूप रेडी। अब सर ईमानदारी से बोलिए, आप बीस रुपये का वो सूप वाला पैकेट लेंगे रेडी टू ड्रिंक वाला, कि ये वाला सूप बनाएंगे? कमेंट करके बताइए। Hot and sour soup है, एकदम ही ज़बरदस्त है। और अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो इसमें उबला हुआ चिकन डाल दीजिए, और अगर आप मटन लवर है तो उबला हुआ मटन डाल दीजिए, या फिर जो भी प्रोटीन आपको पसंद है वो डाल सकते हैं। मुझे तो एक देसी जुगाड़ मिला है, मैं जो है एग वाइट इसमें डाल दूँगा, ऑलराइट, और इसे egg hot and sour soup बनाकर खाऊंगा। आप चाहे तो इस पर फ्राइड नूडल्स या फिर बॉइल्ड नूडल भी डालकर खा सकते हैं, मज़ेदार लगेगा, एंजॉय।